हलो दोस्तों कैसे हो आप सब देखिए हमारे यहां की सेट्रिंग खुल चुकी है पूरी तरह से यह देखिए यह सारे हमारे पेड़ लगे हुए है यह यही रखे हुए है अभी हम इनको उपर नहीं ले गए है रूप में अभी उपर की छत भी नहीं बनी है सही से जब बन ज जीना रहे था अभी यह नहीं खुला है इस पर अभी पट्रेवल्ली लगे हुए है इसकी सर्ट्रिंग रहे गए है खुल नी आधे जीने खुल चुके है और आधे अभी नहीं खुले है और अंदर का भी हम आपको दिखा देखते हैं यह हमने अपने टंकी पहले यहां हम चा देंगे और यह पूरा अभी पट्रा वगेरा जो सट्रिंग है वो सारी अंदर कमरे में ही रख्या हुए है यह दिखे हमारा आंगन है आप लोग देख सकते हैं यह आंगन है यह अभी सब ऐसे ही पड़ा है अभी इसमें काम सुरू होगा प्लास्टर का काम अभी चल प्लास्टर करवाएंगे फिर साफ सफाई भी होगी पूरी छत में पौधे दिखने पड़े हैं कि कमरों के अंदर भी पौधे हैं क्योंसे बहुत ज्यादा थे पूरी छत भरी हुए इसकी प्वेड़ों से जगे जगे पर प्वेंट रख्टे हुए हैं यह दिखिए इध चार-छे दिनों में यह काम भी शुरू होने वाला है और आज आईए है आईसमान की साइकिल हम आपको भी दिखाएंगे इनकी साइकिल हमने ओडर करके मंगवाई थी तो आज आ गई है और सभी लोग हमारी वीडियो पर बने रहेगा हम आपको पूरा दिखाएंगे इनकी साइकिल भी आप लोग देख लेना यह बहुत ज़्यादा खुस है तो आप लोग देखेगा कि आईसमान की खुस है साइकिल आने के बाद यह देखिए आ गई है इनकी साइकिल सुबा सुबा साड़े दस बज़े इनकी साइकिल आई है और यह बहुत ज़्यादा खुस है आज हम 5 दिन पहले order किये थे इनकी cycle और आज 5 दिन बाद इनकी cycle आ गई है इनको बहुत इंतजार था ये रोज हम को परिसान करते थे रोज हम से पूछते रहते थे कि हमारी cycle किस दिन आएगी किस दिन आएगी तो इनकी cycle आज आ गई है अभी इनको चलाना नहीं आता है घर मे दूसरी साइकिल थी हमारे यहां लेकिन वो थोड़ा सा बड़ी थी जो आइसमान के परूस में पहुंचते नहीं थी अच्छे से इनको दिक्कत होती थी चलाने में उसको तो हमने इनके लिए 16 इंची साइकिल यह औरर करके मंगवाई है छोटी सी हम सोच रहे थे कि छोटी सा क्यूंकि इसमें सपोटर भी लगे हुए हैं जो साइड में पहिये लगते ही वो भी लगे हुए हैं और यह हमारे देवरा और हमारे हजबन दोनों लोग मिलकर इसको बांध रहे हैं इसके साथ में रिञ्च वगएरा सब कुछ मिली थी तो ज़्यदा इसको बांधने में द और दोस्त थे ऑस्वान क избIsनके वो बार-बार पुछ रहे थे concentration कभ आएगी और आज़ आ गी है और वो सारे बच्चे भूद्धा आई हैं जो भी इनके साथ खेलते हैं आप वो सभी कुछ नांते हैं कि उनको भी obeím चलाने को मिलेगी यह साइकल इसलिए बच्चे भी आ रहे हैं बार बार पोच रहे हैं कि यह हम भी चलाएंगे थोड़ा सा हम को भी चलाने देना आज संडे था तो सुबह सुबह इनकी साइकल आ गई है तो इनका दिन बहुत अच्छा आज निकलने वाला है क्योंकि आज यह पूरा दिन साइकल चलाने वाले हैं बड़ी बिटिया का थोड़ा मूट खराब हो गया है वह कह रही थी कि हम अपने लिए भी कह रहे थे यह इतनी छोटी साइकल है इसको हम चला नहीं पाएंगे लेकिन आइसमान के लिए यह बिल्कुल फिट बैठी है आइसमान छोटे ह तो उनके लिए चलाना आसान होगा इससे वो गिर भी नहीं पाएंगे और साइकल चलाना भी अच्छा से सीख जाएंगे तो आप लोग दीखिए यह बन चुकी है पूरी तरह से और बच्चे देखिए किस तरह से घेर के खड़े हुए हैं सारे अभी यह चलाएंगे तो सा आयर वायर भी बहुत अच्छे हैं और इसमें घंटी भी लगी हुए है इस बेल को देखके आइसमान बहुत ही ज़्यादा खुस है उनका कहना है कि इसको भी लगाएंगे जरूर क्योंकि हम इसको बजाएंगे उनको हॉर्ण बजाना बहुत ज़्यादा पसंद है बच्च आने जा रहे हैं इनको चलानी भी नहीं आती अभी तो यह सीखेंगे पहले उसके बाद भी चलाएंगे और यह देख चला रहे हैं रोड पर लेकिना चला नहीं पा रही है अभी सही से क्यowieकि इनको पता ही नहीं यह कैसे चलनी है तो सब ही लोग इनको बता रहे हैं कैसे चलाना है ये पैडल नहीं मार पा रहे हैं आगे बढ़ा नहीं पा रहे हैं और सबसे ज़्यादा तो इनको डर लग रहा है चलाते हुए ये डर रहे हैं कहीं गिर ना जाएं थोड़ा थोड़ा सा चला भी रहे हैं देखिए इसमें जो सपोर्टर लगा हुआ है उसकी वज़े से इनको इसको चलाना असान पड़ रहा है अभी ये साइकल के ऊपर अपना बैलन्स अच्छे से बना नहीं पा रहे है एक दो दिन में इनको अच्छे से चलानी आ जाएगी बैलन्स बनाना आ जाएगा एक दो दिन तो इनको पकड़के ही चलवाना पड़ेगा शिखाना पड़ेगा पहले आप लोग देख सकते होंगे कि बच्चे इनके आगे पीछे लगे हुए हैं ये बच्चे बड़े खुश हैं कि इनको भी साइकल चलाने का मौका मिलेगा अब ये बिटिया बड़ी वाली थोड़ा सा हम लोगों के कहने पर साइकल पर चड़ी है और कह रही है इतनी चोटी साइकल है ये हम नहीं चला पाएंगे और हम इसको नहीं चलाएंगे लेकिन जब अरजस्ति करने पर ये थोड़ा सा चला रही है जिनका कहना है कि ये हमारे लिए बहुत छोटी है